दोस्तों, आज मैं आपके साथ मेरे बेटे की फेवरेट रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये रेसिपी बहुत ज़्यादा हेल्दी और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। उम्मीद करती हूँ कि आपको भी ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और आप भी इसे ज़रूर ट्राई करोगे और बहुत ही हम आसानी से इसे बनाने वाले हैं, तो हर कोई इसे आसानी से बना सकता है। और अभी ये विंटर सीज़न है तो विंटर सीज़न में इसे बनाना तो बनता है। तो आगे बढ़ते हैं हमारी रेसिपी की तरफ।
नमस्ते दोस्तों, Parul Bhanushali की रेसिपी में आपका स्वागत है।
प्लीज़ रोज नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि नया वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाए। हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में एक से डेढ़ लीटर के जितना पानी लिया है और पानी गर्म होते ही हम इसके अंदर डाल देंगे एक बड़ा सा बंच पालक। और पालक को दो मिनट ही हम सिर्फ गर्म पानी में रखेंगे और तुरंत ही बाहर निकालकर बर्फ वाले ठंडे पानी में रख देंगे ताकि इसका हरा कलर जो है एकदम बरकरार रहे। और ठंडा होने के बाद तुरंत ही हम इसका एक प्योरी बना लेंगे। और एक साइड हमने कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल और तीन बड़े चम्मच हमने बटर ले लिया है और उसमें हमने एक कटोरी बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, जिसे वजन से देखा जाए तो हमने डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम के आसपास लिया है। इसे हमें गोल्डन कलर नहीं करना है, सिर्फ हमें इसको पका देना है। और ये हमारा जो प्याज पक रहा है तो तभी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा वाला शिमला मिर्च और इसे भी हमें ना एक से दो मिनट तक सौते करेंगे। और तुरंत ही हम इसके अंदर ऐड करेंगे दो कटोरी भर के हरे वाले टमाटर, जिसे हमने बारीक कट करके ही लिया है। प्याज लिया उतना ही हमने शिमला मिर्च लिया है और जितना प्याज लिया उससे दो गुना हमने ज़्यादा इसमें टमाटर ले लिए हरे वाले। और अभी हम इसकी बहुत अच्छी पेस्ट बनाएंगे, जिसके लिए हमने लिया है एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक मुट्ठी भर के लहसुन और साथ में हमने ले लिया है पाँच से छः हरी मिर्च। तीखापन आप कम या ज़्यादा भी कर सकते। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा जो ग्रीन वाला गार्लिक आता है ना, जिसे हरा गार्लिक कहते हैं, वो भी ले रही हूँ। और साथ में हमने ले लिया है दो कटोरी भर के हरा वाला धनिया और इसकी बहुत अच्छी सी हम पेस्ट बना लेंगे। ये पेस्ट से बहुत अच्छा ज़्यादा टेस्ट भी आएगा और बहुत ज़्यादा खुशबू भी आएगी। अभी हमारा जो ये प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च वो भी बहुत अच्छे से पक चुका है, एकदम अच्छे से पक जाए उसके बाद ही हम इसके अंदर जो हमने अभी जो ग्रीन प्योरी बनाई है उसे ऐड करेंगे और इसे बीच-बीच में हम बहुत अच्छे से मिक्स भी करते रहेंगे। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी भर के हरे वाले जो मटर है उसे हमने पार बॉईल कर लिया है ताकि उसका भी एकदम हरा कलर बरकरार रहे और बहुत अच्छे से हम इसको मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर लो टू मीडियम रखेंगे और एक कटोरी भर के हमने ले लिया है उबले हुए आलू जिसे हमने मैश कर लिया है और इसे हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे मिक्स करना बहुत ही ज़रूरी है। और अभी हम इसमें ले लेंगे स्वाद अनुसार नमक।
और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गैस की फ्लेम हम यहाँ पर लो टू मीडियम रखेंगे और इसे फिर से हम ढककर पकने देंगे। बहुत अच्छे से पक जाए तब तक हमें इसको ढक के पकाना है और बीच बीच में हम चम्मच से बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। और आप अभी देख सकते हो कि ये बहुत अच्छे से पक रहा है। और अभी हमारी जो सब्जियां है बहुत अच्छे से पक चुकी है, तो हम इस तरह से जो पाव भाजी मैशर होता है ना, उससे हम मैश कर देंगे और गैस की फ्लेम एकदम ही लो रखेंगे ताकि ये हमारा काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाए। और एक कढ़ाई में हमने फिर से ले लिया है एक से डेढ़ टेबल स्पून की जितना बटर और उसके अंदर हम ले लेंगे चार टीस्पून पाव भाजी मसाला और इसके अंदर हम ले लेंगे एक चम्मच हमारा हरा वाले लहसुन के पत्ते और इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें इसको जलाना नहीं है। जो हमारा हरा वाला पाव भाजी पक रहा है उसके अंदर हमारा ये पाव भाजी मसाला डाल देंगे। इससे बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा ये फ्लेवर वाला पाव भाजी बन जाता है। जो हमारा तड़के वाला जो पैन था उसी के अंदर हम एक ग्लास के जितना पानी गर्म करके वो भी इसके अंदर डालेंगे। कच्चा पानी हमें बिल्कुल भी नहीं लेना है और ढक्कन लगाकर हम इसे पाँच से छः मिनट तक बहुत अच्छे से पकने देंगे ताकि सारी सब्जियां इसके अंदर एक साथ पक जाए। और अभी लास्ट में हम ऐड करेंगे हमारा जो पालक प्यूरी। पालक प्यूरी को हमें लास्ट में ही ऐड करना है क्योंकि ये ऑलरेडी पका हुआ है और सारी पालक प्यूरी भाजी के साथ मिक्स हो जाए तो उसके बाद हम फिर से इसके अंदर ऐड करेंगे एक चम्मच बटर। बटर की वजह से बहुत अच्छा ग्लेस आएगा और आधा कप बारीक कटा हुआ हमारा हरा धनिया भी ऐड कर देंगे ताकि इसमें बहुत अच्छा कलर और बहुत अच्छी खुशबू आ जाए। तो बहुत अच्छे से हमारी हरियाली पाव भाजी तैयार है। तो अभी हम इसके लिए पाव भी कैसे तैयार करेंगे, तो पाव के लिए हमने लिया है आधा चम्मच बटर और उसके अंदर चुटकी भर पाव भाजी मसाला और साथ में हमने ले लिया है बारीक कटा आधा चम्मच हरा धनिया और उसे हम पाव के ऊपर अच्छे से चिपका देंगे। मतलब कि हमारा जो तवा है उसके ऊपर हम पाव को बहुत अच्छे से सेक लेंगे ताकि सारा पाव भाजी का मसाला और हरा धनिया जो है वो भी पाव में एकदम अच्छे से कोटेड हो जाए। उसके साथ हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। तो गर्मा गर्म हमारी जो पाव भाजी रेडी है उसके ऊपर हम ऐड कर देंगे बटर और उसके ऊपर फिर से हमारा आएगा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बारीक कटा हुआ हमारा लहसुन। तो मिनटों में ही तैयार है हमारी हरियाली ग्रीन पाव भाजी, जिसे हम Healthy pav bhajii भी कह सकते हैं और जो मिनटों में ही बन गई है और बहुत सारी हरी सब्जियों के साथ है तो बहुत ज़्यादा हेल्थी भी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है, जिसे बच्चे भी इतना पसंद करते हैं तो हम इसे बना कर देंगे तो घर वालों की वाहवाही तो सुननी है। तो आप भी ये रेसिपी ट्राई करिए और आपको ये रेसिपी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी ये सारे हरे हरे मटर और हरी हरी सब्जियों की सीज़न है तो ये ट्राई करना तो बनता है। तो आप भी जल्दी से बनाकर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फिर जल्दी मिलेंगे और नई रेसिपी के साथ। रोज़ नई रेसिपी के लिए Parul bhanushali की रेसिपी को फॉलो करते रहिए।